साथ हूं इस्टेडी बैटल यूट्यूब चैनल में बार आपका फिर से स्वागत है तो आज हम यूपी डिलेट फॉर्ट समेस्टर के जो मैट्स के अब्जेक्टिव कोश्चन्स हैं अगर आपने प्रिविएस एर के क्वेश्चन पर जो गाइड में आपकी दिये हुए है प्रिविएस एर के उनको हम आज हम डिसकस करेंगे कि कैसे आप उनको सलूशन निकाल सकते हैं और कैसे आप उनको सौल कर सकते हैं इस वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे पहला क्वेश्चन यहां पर कह रहा है तो प्वीसी यह मैं ऐ आए हुआ है आप गाइड में देख भी सकते हैं अपनी गाइड में अगर आप देखें उसमें दिये हुए सकरे किसी संख्या के वर्गमूल में केबल दो अंक हैं तो वहां संख्या X है और यहां पर चुकिए 2 दिया हुआ है वर्गमूल कह रहा है तो वर्गमूल में जो संख्याइं आ रही है वो 1 2 है A into B मतलब 2 संख्या है उसमें 2 अंक है यह आपको बताना है तो कह रहा है कि वह संख्या है कि यहां पर X की वैल्य आपको बताना है सपोस करिए कोई तीन अंक की संख्या आमालोगे 12 आएगा 179 का आप निकालिए 169 का जो है वो आपका 13 आएगा या आप कोई भी निकालिजे जैसे आप 225 का निकालिए 225 का निकालेंगे तो आपका 25 आएगा तो मतलब question को समझे कि कहें कह रहा है वो यह कह रहा है कि किसी संख्या के वर्गमूल में केवल 2 अंख हैं देखे किसी भी संख्या का वर्गमूल में देखे किसमें 2 अंख हैं इसमें भी 2 अंख हैं इसमें भी 2 अंख हैं इसमें भी 2 अंख हैं तो वो पूछ रहा है कि ये संख्या कितने अंगों की होगी, तो देखी, ये संख्या कितने अंगों की है, तीन अंगों की संख्या है, देखे, तीन अंगों की संख्या है, इसी तरह, ये कहां तक हो सकता है, आपका, देखे, 729, ओके, 729, ये तो आपका 3 क्यूब हो गया, ये क्यूब हो गया, अदर इसी तरह से आपको करना है बहराल question में कहा ही रहा है कि आपको एक या इसका उल्टा मैंने इसका जब बताया था तो इसका उल्टा हमने आपको बताया था कि इसका उल्टा कभी यह पूछता है कि किसी संख्या के वर्गमूल में मालीजे कोई संख्या दी हुई है तीन अंकों मतलब हम जिस संख्या का वर्गमूल निकाल रहे हैं वो संख्या कितने अंको की हो सकती है तो देखें आपके सब दो-दो अंके हो गए यहापे सब दो-दो अंक की संख्याओं हो जाएंगे यही आपको इसमें बताना था ओके Next देखते हैं क्या कहा रहा है next में कह रहा है कि 3 सही 3 बटा 8 का घनमूल आपको निकालना है 3 सही 3 बटा 8 इसका आपको घनमूल निकालना है ये कह रहा है निकालने को तो इसको आप देखे भिन्द में बदल लीजिए 8 3 24 देखे 3 8 24 3 27 तो ये आपका 27 बटा 8 हो जाएगा 27 बता 8 हो जाएगा एसको आप घन्मूल निकाल लीजी 27 का हो जाएगा 3 और 9 का हो जाएगा 27 का हो जाएगा 3 और यहां पर बते में 8 है तो 8 का आपका 2 हो जाएगा तो यही आपका answer हो जाएगा नेक्ट कहरा कि एक वर्ग का विकर्ड 5 अंडर रूट 2 है कोई वर्ग दिया हुआ है इस तरह से कोई वर्ग दिया हुआ है ओके माली जैम A, B, C मतलब यह डारेक्ट फार्मूले पे है किसी वर्ग का विकर्ण यह आपको 5 अंडरूर्ट 2 दिया हुआ है 5 अंडरूर्ट 2 यह वर्ग का विकर्ण दिया हुआ है तो पहरा कि भुजा की मा बताना आबको आपको पता है यह फार्मुला आपको पता होना च French नहीं पता है याद लीजे वर्ग का विकरण देखें यह होता है भुजा रूट दो आपकी जो भी भुजा है उसका अंडर रूट दो करें दिए भुजा रूट दो से देखिए वर्ग का विकरंड बराबर भुजा रूट दो हो गया ओके वर्ग का विकरंड बराबर भुजा मान लेज़े अगर ए है तो क्या हो जाएगा ए रूड टू अब देखिए रूट टू रूट टू कर जाएगा तो ए बराबर आपका क्या आ जा प्रफियुर्दल आपना प्रफियु के सवह पूर्फन की एक यहाज व्य प्रफियद स나». इस्क्वाइबाबर आपको दिया हुआ है यहां पे वन बाई टु तो आपसे इस्क्वाइब थी्टा की वैलु पूच रहा है sin square theta क्या होगा इसकी value आपसे पूछ रहा है अब यह आपको सर्वसमिका एक है एक formula है यह आपको पता होगा sin square theta plus cos square theta बड़ाबर 1 होता है अब आपको यहाँ पे sin square theta की value बतानी ही है तो आप यहाँ से क्या कर सकते है sin square theta बराबर क्या हो जाएगा one minus cos square theta की value आपको के दे की one by two दे रखी है इसको solve के लिजी एक से eek बटा दो जाएगा तो कितना बजाएगा आधा बजाएगा तो यही आपका उत्तर हो जाएगा 1 by 2 इसका सही उत्तर हो जाएगा तो इसी तरह से आपको question करने है question बहुत tough नहीं आते हैं कि आप मतलब एक दो question कभी कभी बड़े आ जाते हैं जो आपको थोड़ा से solve करना पड़ेगा बाकी question आपके direct आप कर सकते हो थोड़ा ध्यान से करिए बस देखे कह रहा है कि परिमेरी संख्या माइनस 4 बटे 5 परिमेरी संख्या दी है माइनस 4 बटे 5 ओके और कह रहा है तथा 8 बटे 15 का भागफल है एवं 8 बटे 15 का भागफल आपको निकालना है इसका भाग करना है इसका जो है आपको भागफल निकालना है पंद्रा आठ बटे पंद्रा हो जाएगा अब देखिए माइनस चार बटे पांच आप लिख लीजी वैसे ही गुड़े में जब करेंगे तो आठ तो यहीं रह जाएगा आठ आपका हर में ही रह जाएगा ओं पंद्रा उपर चला जाएगा ूगे तो आप इसको सॉल्व के लीजी देखिए पांच तीन बार कट जाएगा यह आपका दो आपका क्या हो जाएगा कुछ बहुत ज़्यादा कठिन नहीं था इसमें बस थोड़ा सा आपको values पूट करने थी फिर फिर कह रहा कि एक पासा फेका गया है ये प्राइक्ता का question है एक पासा फेकने पर प्रतिदर से समस्ट में अभाज संख्याओं के अवयों की संख्या क्या है देखी एक पासा आपको पता होगा पासा जो है उसमें six, छे сाइड होते हैं छे साइड होते हैं, जो कहां तक संख्याओं लिखी होती हैं एक से लेके छे तक, सो एक से लेके छे तक की अभाज संख्याओं अब लिख चाहिए ACT, दो, तीन, चार, पाँच, छे अब इसमें अभाज संख्याएं यह आपको निकालनी है, देखिए दो अभाज संख्याएं, यह आपको पता होना चाहिए, दो सबसे छोटी अभाज संख्याएं, एक भाज भी है, एक भाज भी है, दो हो गया, तीन हो गया, चार आपका नहीं होगा, चार भाज है, पांच हो लेकर 6 तक या इस तरह से question पूछा जाता है अब आएगा question तो हम discuss कर देंगे लेकिन आपको पासा जो है इसके बारे में पता होने चाहिए और तास के बारे में कितने नंबर होते हैं गड़ियां देखें बावन पत्य होते हैं तो बावन पत्य आपको पता होने चाहिए संख् फुल रहता है ओके इस तरह से question आपको करना था इसमें बहुत ज़्यादा कुछ कठिन था नहीं है ओके फिर देखते हैं दूसरा question है कि 00008 का गनमूल आपको पूछ रहा है देखिए इसका आपको गनमूल निकालना है next कह रहा है यह संख्या दिवह यह point 0000 कितने 0 है 1 2 3 4 5 0 है 1 2 3 4 5 और 8 ओके तो देखिए इसको निकालने का सबसे simple formula है आप देखिए इसको दस्मला वटा आईए दस्मला वटा कि आप एक 0000 बढ़ा लिजे एक 2 3 4 5 6 अब इसका आपको क्यूब निकालना है इसका आपको गनमूल निकालना है तो देखिए 8 का गनमूल क्या हो जाएगा दो हो जाएगा और नीचे यहाँ आप 2 2 की जोड़े बनाईए 2 2 4 2 6 और यहाँ आपका आजाएगा यहाँ आप इसको ऐसे भ गुड़े 100 ऐसे भी आप लिख सकते हो ऐसे जो आप लिखोगे तो दो बटे 100 हो जाएगा देखिए 2 बटे 100 हो जाएगा अब इसको आप ऐसे भी जब सौल्व करोगे तो यह 0 आपका उपर चला जाएगा अगर 0.02 यही आपका सही उत्तर हो जाएगा इसको 0.02 जो है वो आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऐसे ही कोशन आपको करना था है next कह रहा है कि sin 30 बटे cos 60 कमान आपको बताना है देखिए sin 30 दिया हुआ है sin 30 डिगरी बटे cos 60 डिगरी अब देखिए आपको values पता होने चाहिए sin 30 की value क्या होती है sin 30 की value होती है 1 बटा 2 और बटे में क्या इधर दिया हुआ है cos 60 की value भी आपकी 1 बटा 2 होती है देखिए sin 30 इसका तो आप देखिए निकालेजे एक बटा दो एक बटा तो गट जाएगा एक उत्तर हो जाएगा लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि sin 30 देखिए sin 30 बराबर होता है cos 60 के और इसकी value जो होती है वो आपकी होती है 1 बटा 2 और इसी तरह आपका sin 60 degree होता है cos 30 degree के बराबर जिसकी value होती है under root 3 बटे 2 ये दोनों आप ध्यान रखिएगा कि sin और cos में sin अगर 30 है तो उधर cos 60 हो जाएगा और इधर sin 60 है अगर तो उधर cos आपका 30 हो जाएगा वोगि इससे आप निकाल सकते हैं values उल्टा होती है बसे आपको ये ध्यान रखना है next question कहरा है कि समीकरण 5x बराबर y है और 2x प्लस y बराबर 7 को हल करके y कमान आपको निकालना है एक देखिए समीकरण आपको दी है 5x बराबर दिया है y के और दूसरी समीकरण आपको दी हुई है 2x प्लस y बराबर 7 इसको हल करना है और ये सब पिछले years में आये हुए question है पिछले वर्सों में यहां से आप direct value निकाल सकते हैं देखिए आपको value किसकी निकालने पहले यह देखिए इसमें आपको y कमान पूछ रहा है y कमान पूछ रहा है तो इसका मतलब यहां पे x value इस वाली equation में देखिए इस वाली equation में आप देखिए इस वाली equation में अगर हम y की जगे देखे, जहां पर x लिखा हुआ है, तो x की जगए, यह कहने हैं मतलब है कि y की value आपको निकालनी है, तो आप x की value, x को हटा दीजिए, x इसके इसके लिए करना पड़ेगा, x की जगए हमें y, y बटे 5, यह लिख दीजिए आप, तो देखे, x बराबर y बटे 5 भी तो लिख स रखते हैं, तो इस वाली equation में आप x की value रख दीजिए, 2 into y बटे 5x की value हो जाएगी, plus y हो जाएगा, बराबर आपका 7 है, वोगि यह अधर बराबर 7 में चला जाएगा, तो इसको solve कर लिजिए अब आप, 2y, देखे, 2y हो जाएगा, नीचे LCM अगर हम ले लेंगे, तो 5 यहाँ भी आपका हो जाएगा, और 5 यहाँ भी हो जाएगा, तो 2y प्लस 5y बराबर यह उधर हो जाएगा, 7 तो इधर देखे, क्या हो जाएगा, 5, 2, 7y बराबर 35 हो जाएगा, 7y जो है बराबर 35 हो जाएगा, तो 7 से कट जाएगा, यह हो जाएगा, 5, तो y बराबर आपका यहाँ पर 5 उतर हो जाएगा, वोगे तो इस तरह से आप solve करना है, इसमें बहुत जाएदा कुछ था नहीं, बस आपको क्यों वैल्यूस पूट करनी थी बस, next question कहा रहा है कि cot 30 upon tan 55, देखे, cot 30 और tan 45 की वैल्यू आपको निकालनी है, यहाँ पर आप थोड़ा सा concept इसका समझे देखे, यह आपको पता है कि sin theta, cos theta, tan theta, यह तीन मूल आपके अनुपात होते हैं, अब sin 30 का उल्टा जो है वो आपका, cos theta होता है, ठीक, जो cos theta होता है, इसका उल्टा जो है वो आपका, sec theta होता है, इसी तरह tan theta, tan theta का जो उल्टा होता है वो आपका cot theta होता है तो यह आपको याद रखना है, यह काफी important है आपके लिए आपको अगर पता होगा तो अच्छी बात नहीं पता है तो आप इस चीज को समझ लिए sin का उल्टा cos theta, cos का उल्टा sec theta और tan का उल्टा cot theta अब देखें यहाँ पर question में क्या दिया हुआ है, अब question में आपसे यह कह रहा है कि cot 30, अब देखें, cot 30 की value, cot 30 upon tan 45, इन दोनों की value आपसे पूछ रहा है इसका ratio दिया हुआ है, तो देखें, cot 30 किसका उल्टा हो गया आपका, अभी हमने आपको बता है cot 30 जो है, वो tan 30 का उल्टा है, तो tan 30 की value क्या होती है देखें, tan 30 की value जो होती है, वो आपकी होती है, 1 upon under root 3, यह 1 upon under root 3 value होती है तो cot 30 क्या हो जाएगा, 1 upon under root 3 का उल्टा, तो यह हो जाएगा under root 3, और tan 45 की value क्या होती है 1045 की value होती ही 1 तो यही आपका सही उत्तर हो जाएगा root 3 upon 1 का है या root 3 का है तो बात एक ही आपका यहाँ पर root 3 जो है वो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऐसे आपको question solve करना है बहुत ज़्यादा time नहीं लगेगा अगर आप पहले से question solve किये होगे है तो आपको बहुत ज़्यादा time नहीं लगने वाला है देखिए यह थोड़ा सा थोड़ा सा time taking है किसी वरत का छेत्रफल दिया हुआ है कोई वरत है ओके यह कोई वरत दिया है इसका छेत्रफल यह वो 88100 cm2 है देखिए 88100 cm2 है यह इसका छेत्रफल दिया है तो वरत की तरिज़्यय आपको बतानी है वरत की तरिज़्यय इसकी तरिज्ययय आर मान लेते हैं वरत की 6 तरफल का सूतर क्या होता है πाई आर स्टोटा है अब देखिए यहां पे 88 है और 88 यहाँ पे हम 22 बटा 7 अगर value रख दें पाई की और यहाँ पे r square है और इधर 88 100 है वोगे तो देखें cross करने में काटने माँसाना हो जाएगा 22 और इधर 88 तो 24 88 400 आपका हो गया तो r square बराबर क्या हो जाएगा देखें r square बराबर हो जाएगा 400 गुड़े 7 ठीक अब आपको इसका r कर दीजिए r बराबर क्या हो जाएगा इसी तरह अगर हमें r बराबर निकालना हो तो यह under root इस पर चला जाएगा यहाँ पे under root इस पर चला जाएगा आप पूरे पे देखें 400 गुड़े 7 तो इसको आप क्या कर सकते है चार्स अगर हम under root निकालेंगे तो आएगा 20 और under root 7 उसी में रह जाएगा तो 20 बटा under root 7 जो है यह इसका त्रिज्या हो जाएगी अब सेंटीमीटर में चुकि आपकी जो छेत्रफल दिया है वो सेंटीमीटर में है यह इसका आपका इतना सेंटीमीटर हो जाएगा जो भी यूनिट है यूनिट लिखना बहुत जलूरी है अदर वाइस आपका आधा एक नंबर कट सकता है अगर एक नंबर का कुश्चन है तो आधा नंबर कट जाएगा अगर आपने नहीं लिखा हुआ है तो कि यहां पर चार्स हो था तो चार्स हो था हम वर्ग जब निकाल लेंगे तो 20 आ जाएगा 20 वर्ग हो जाएगा 20 अंडर रूट 7 जो है आपका सही उत्तर यहां पर हो जाएगा नेक्स्ट कह रहा है कि 2x2-x-1 यह दिखें दिखाद समीक्रण है इसको आपको solve करना है इसको solve करने के लिए क्या करना पड़ेगा देखें यह भी question आपसे पूछा जाएगा क्योंकि दिखाद समीक्रण वाला जो topic है वो आपके paper में है स्लाइबस में है इस वजह से एक question यहां से आपको जरूर मिलेगा तो देखें कैसे करना है इसको equation दी है 2x2-x-1 बराबर 0 है तो इसको solve करना है देखें दिखाद समीक्रण को solve करने का यह है कि जो एक power है जहां पे x की power 1 है तो उसके आप factor करिए जो x की power 1 है वो आपके यहा वाला और तीसरा मदलब जो x square वाला पद है और जो अचर पद है तो एक और दो की गुड़ा आप करेंगे तो क्या करें क्या होगा दो हो जाएगा तो दो और एक की गुड़ा दो हो गई जो आपको दो के ऐसे factor करने हैं जिनका जोड या घटाना 2 हो जाए तो देखें यहा और x देखें यह हो गया 2x और x इसके factor हो जाएंगे कैसे 2x और x है अब आप इसका घटाई है इसमें से देखें तो क्या आएगा 2x से x घटा देंगे तो x आ जाएगा आपका मतलब इसमें कोई change नहीं आएगा तो क्या करेंगे हम इसकी जिगे 2x square minus यहाँ पे हम x की जिग माइनस से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा प्लस x माइनस 1 बराबर 0 हो जाएगा अब यहाँ से आप 2x पहले में से 2x कामल लेंगे तो क्या आएगा 2x कामल लेंगे तो x माइनस 1 बचेगा इधर आप 1 कामल ले लीजिए तो आपका x माइनस 1 बच जाएगा बराबर 0 हो जाएगा दूसरे packet में क्या हो जाएगा X-1 इसके अब मूल लिका लिए क्या हो जाएंगे एक तो हो जाएगा 2X प्लस 1 बराबर 0 तो यहां से X की value क्या जाएगी 2X बराबर हो जाएगा बराबर minus 1 यह X बराबर हो जाएगा आपका minus 1 बटे 2 दूसरी value यहां से क्या हो जाएगी अगर आप X अगर हम यहां पे दूसरा जो यह वाला है X-1 बराबर 0 कर दें तो X बराबर जो है आपका एक आ जाएगा तो एक और माइनस एक बटा दो यह आपके दो मून हो जाएंगे ओके और अगर आपके पास पास टाइम हो सपोस करिए इन केस अगर आपके पास टाइम बचता है तो आप क्या करिए X की जो भी वैलिव आप निकाली है X बराबर वहां पर इस वाली equation में एक बराबर 1 रख के देख लीजे और फिर equation में X बराबर माइनस एक बटा दो रख के देख लीजे अगर बराबर में 0 आ जा रहा है तो आपका उत्तर सही होगा आप प्रॉस्चक भी कर सकते हो इसमें Next कह रहा है कि संख्या 14,641 यह आपको संख्या दी हुई है कह रहा है कि इसके वर्गमूल में अंकू की संख्या आपको निकालनी है तो इससे पहले जमने वीडियो कराया था वर्गमूल और घर्मूल में तो हमने आपको बताया था कि देखिए इसमें हमने दो दो सबसे पहले जोड़े बनाने हैं दाएं साइट से right side से में 2-2 के जोड़े बनाने देखें, 2-2 के जोड़े हमने बनाए तो कितनी संख्याइँ हो गई अगर यहाँ पर चुकि एक ही संख्या बत भी तो उसको भी एक जोड़ा मान लेंगे तो यहाँ पर कितनी संख्याइँ होगी कितने जोड़े बड़े? 3 तो जितने जोडे बने उतने आपकी उस वर्गमूल में संख्याएं हो जाएंगे, इसको ऐसे भी कर सकते हैं, दूसरा हमने यह भी बताया था कि आप जोडे बना लीजे, जोडे बनाने पर देखें, जया आप किवल इसमें गिनीए कितनी संख्याएं हैं, एक, दो, तीन, चा 5 के अगली संख्या के हो जाएगी 6, तो 6 का आधा 3, मतलब यही तो हमने बताया था कि अगर विसम संख्या हैं, किसी संख्या के वर्गमूल में अंकों के संख्या निकालनी हैं, और अगर उस संख्या में अंकों के संख्या विसम है, तो विसम संख्या होने पर जो भी संख्या रहें उसमें उसके उत्तरवरती संख्या के आधे के बरापर होगा इसमें पात संख्या हैं इस संख्या में तो अगली संख्या इसकी 6 हो जाएगी तो 6 का आधा 3 तीन यहां पर दोनों तरह से आपका 3 ही उत्तर आ रहा है तो यह आपको ध्यान रखना है ऐसे question आपके पूछे जाएंगे एक्जाम में next करा किसी चत्रवुज के किनी 3 कोणों का योगफल दिया हुआ है देखिए कोई चत्रवुज है जिसके 3 कोणों का योगफल आपको दिया हुआ है तो देखिए 3 कोणों का योगफल दिया है और ये भी आपको पता है चत्रवुज के सभी कोणों का योगफल जो होता है वो आपका 360 होता है तो कितना दिया हुआ है तीन कोमों का योगफ़ जो है 200 285 दिया है माली ज़द चौथा कोमों जो है वो X है तो बराबर क्या हो जाएगा 360 के यही तो होता है आपके चारो कुमों का योगफ़ 360 होता है तो यहाँ से X के वैल्यू आपको निकाल नहीं, एक समय बराबर क्या हो जाएगा, तीन सो साथ माइनस दो सो पच्चासी, आप इस से घटा दीजी, सो दस से पांच गया पांच, और उपर आपका बच्चा अठारा, स्वारी, पंद्रा, पंद्रा से याट गया, साथ, सो 75 डिग्री जो है आपका वो चौथाव, जो कूण है वो आपका 74 डिग्री हो जाएगा, सारी, 75 डिग्री हो जाएगा, यही करना था केवल गटा देना था आपको, परिमे संख्या माइनस 32 बटे माइनस 100 को सरलतम रूप में करिए, इसमें कुछ नहीं करना है केवल आपको भाग दे देना है, परिमे संख्या माइनस 32 बटे माइनस 100, सो देखे, इसको क्रॉस कर दीजिए, यह 4 से कर जाएगा, 8, सारी, 4 अठ बटेश, और यहाँ बचा आपका, 4 दुन्नी आठ, और 4 पंजे बीस, यहाँ उपर 4 से काट रहें न, तो यहाँ पर 8 बचेगा, 4 बटेश और 4 पंजे संहीं 100 हो जाएगा, तो उत्तर आपका क्या हो जाएगा, 8 बटे 25, अब चुकि माइनस माइनस अंस में भी माइनस है, हर में भी माइनस है, माइनस माइनस आपका भी कट जाएगा, तो 8 बटे 25 जो है, वो आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, नेक्ट कर रहा है कि माइनस, यह कॉश्चन अब ही हमने करा चुके हैं उपर, 0.8 है यहाँ पर, उसमें 0.8 था, यहाँ पर 0.1 है के वल, 0.1 इसका आपको घनमूल निकालना है, तो क्या करना पड़ेगा, इसी तरह हैं फिर कर लेंगे, जित्ते 0 हैं, उत्ते 0 हैं, बढ़ा लेंगे, 6 0 बढ़ जाएगे, 1, 2, 3, 4, 5, और एक आपका 6, तो एक का घनमूल निकालना है, एक आएगा, और इसका निकालेंगे, तो आपका 100 आजाएगा, तो उत्तर क्या हो जाएगा, 0.01, क्रॉस चेक करना है, तो आप 0.01 को 3 बार मल्टिप्लाई करिए, तो यही उत्तर आपका हो जाएगा, जो यहाँ पर कुश्चन रंख आपको दी हुई है, 3X बराबर 6, दूसरी समिक्राट दी है, 4X प्लस Y बराबर 14, 14 दिया हुआ है, तो आप से Y कमान पूछ रहा है, तो यहाँ से आप पहले जी समिक्राट दी है, यहाँ से आप देखिए क्या कर सकते हुए, यहाँ से X की वैल्यू आपकी तुरंद निकालाएगी, 3X बराबर 6 दिया हुआ है, तो X से बराबर आपका 2 हो जाएगा, यह आप निकाल लीजे यहाँ से, तो X की वैल्यू आप इस वाली एक्वेशन में रख दीजिए, यहाँ पर X की वैल्यू दो आप रख दीजिए, यहाँ पर X की ज़िए आप 2 रख देंगे, तो 8 प्लस Y बराबर 14 चौदा आजाएगा, यह आपका 14 हो जाएगा, तो Y बराबर आपको निकालना है, Y बराबर क्या हो जाएगा, 14 से आप 8 घटा देंगे, तो 6 उत्तर आपका है, हो जाएगा, कुछ नहीं करना था, साइन साट बटे, कॉस्ट तीस की वैल्यू पूछ रहा है, देखे, अभी हमने उपर आपको इसी तरह का कॉस्चन कराया था, साइन साट डिग्री बटे, कॉस्ट साट डिग्री, साइन साट की वैल्यू आपको बताया, उल्टा होती ही, सेम होती है, साइन साट की वैल्यू क्या होती है, साइन साट की वैल्यू होती है, रूट तीन बटा दो, पूछ रहा है कॉस्ट तीस की वैल्यू, सो cos 30 की value भी root 3 बटा 2 होती है अब यह हमने आपको बताया ओके यह आपका दोनो-दोनो कट जाएंगे एक उत्तरा जाएगा आपका पुछ निंग करना है बस एक को आपको value दिहान रखनी दिए ओके वेल्यूज निकालते कैसे हैं देखिए एक अगले हम आपको यह बता देते हैं कि values आप निकालते कैसे हैं देखिए इसमें simple है आप sign की अगर सारी values आपको पता है तो बाकी values आप निकाल सकते हो देखिए क्या करना है रहता है पहले आप संख्याएं लिख रहे हैं यह values आती कैसे हैं 0 1 2 3 4 और यह इसी तरह values आएंगे आपके यह हो जाएगा 0 0 degree का यह हो जाएगा आपका 30 degree का यह हो जाएगा 45 degrees का यह हो जाएगा आपका 60 और यह 90 मतलब ऐसे ही values आएंगे देखिए आप इन सब का 0, 1, 2, 3, 4 को आप बटे 4 से भाग देते जाएए इसको आप चार से भाग देते जाओ, सबको चार से भाग देते जाओ, देखें, चार से भाग देते जाइए सबको, ओके, चार से भाग देंगे तो क्या आएगा, और चार से भाग देते जाइए, और रूट निकालते जाइए, सबका रूट निकालते जाइए, देखें, यह से ही आपकी values आती है देखिए अब इसको आप अंडरूट में निकालेंगे कोई नहीं सब एक ही आएगा अब यह साइन के लिए है जो भी हम यह बता रहे हैं यह साइन थीटा इसकी value है तो यह 1 बटा 4 हो जाएगा 1 बटा 4 का अंडरूट निकालेंगे तो आपका 1 का तो एक ही आजाएगा और 4 का अंडरूट निकालेंगे तो आपका 2 हो जाएगा दो बटे 4 का हम निकालेगे तो एक बटा 2 हो जाएगा दो दो चार काटेंगे तो एक बटा 2 हो जाएगा और यह values किसके है किसकी है देखिए आपकी sin 0 की value जो होती है यह 0 degree की value हो गई यह 30 degree के value हो गई आपकी यह आपकी 60 degree के value यह आपकी 45 की है एक second यह जो है यह आपकी 45 degrees की है एक second देखें यह है 45 degrees की यह है 60 degrees की और यह है 90 degrees की देखें, sign में values ऐसे ही होती है आपको ऐसे ही नंबर जो हो जाते हैं साइन 0 का 0, साइन 30 का 1 बटा दो, साइन 45 का 1 अपान अंडरूट दो, साइन 60 का अंडरूट 3 बटा दो, और साइन 90 का 1, ये values होती है, अब इसी तरह आप cos theta निकालना है, देखे, cos theta अगर आपको निकालना है, तो उल्टा करते जाएगे, cos theta में देखे, साइन 0 की value, अब आप इधर से घटाते, उल्टा करते जाएए, इधर sin 90 की value 0 थी, 1 थी, तो इधर cos 0 की value 1 हो जाएगी, उधर sin 60 की value, sin में sin 60 की value root 3 बटा थी, दो बटा थी, तो आप इधर cos 30 की value root 3 बटा 2 हो जाएगी, ओके, फिर आपका under root 1 upon under root 2, मतलब 45 में चुकी, दोनों तरफ से आप गिनेंगे, तो बीच में पड़ जाएगा, sin 60 की value जैसे हमारी root 3 बटा 2 थी, ओके, इधर से जो values हमने sin की लिए निकाली है, cos के लिए values हमने उल्टा करम्मी लिख देनी, यही sin cos की value हो गई, अब आपको sin cos की value पता हो गई है, tan की value आप निकाल सकते हो, और जब tan की value पता हो गई, तो बाकी आपकी sin theta, sin, sorry, cos sec की माली जै निकालनी है, तो sin का उल्टा कर दीजे, कॉस की निकालनी है, तो सेक्ट का उल्टा कर दीजिए, मैं इसे यू आपगेवल, इतुनमुश्य इस得 को नहीं है। next question कह रहा है एक दो question और रहे हैं कर लेते हैं फटाफट ये question थोड़ा सा अलग है थोड़ा सा time लगेगा आपको देखें इसमें ये कह रहा था कि 7 की power 1 बटा 5 है यहाँ पर ये दिया हुआ है कि 7 की power 1 बटा 5 है upon में दिया हुआ है 7 की power 1 by 3 7 की power 1 by 3 अब देखें चुकि ये गहात का question है इसको हम ऐसे भी तो लग सकते हैं 7 की power 1 बटा 5 अब अगर हम इस power को उपर ले जाए तो क्या हो जाएगा ये power आपकी minus में चली जाएगी ये power जो है आपकी वो minus में उपर जाएगी तो minus में हो जाएगी बस आपको ये ध्यान रखना है 7 की घात आपकी minus 7 बटा 3 हो जाएगा बस ये आपको ध्यान रखना है अब आपको हमने पिछली वीडियो में जब हमने घात करनी के बारे में बताया था तब ही हमने आपको बताया था कि गुड़े में घाते आपकी जुड़ जाती है अगर बेस समान है देखे यहाँ पे बेस चुकि आपका आधार इसका एक साही है देखे यहाँ पे भी 7 है और यहाँ पे भी 7 है तो ये गुड़े में घाते जो है वो आपकी जुड़ जाएगी तो 7 की पावर क्या हो जागी 1 बटा 5 अब प्लस है प्लस होता लेकिन चुकि आप माइनस पहले से लगा हो तो माइनस उन बटा 3 अब आप दोनों को सॉल्फ कर लीजिए 7 की पावर आप इसका अगर 15 करेंगे इसका LCM 15 आ जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा 3 और यहाँ पे बटे 15 तो साथ की पावर माइनस 2 बटे 15 यही आपका सही तर हो जाएगा कुछ नहीं करना था ठीक यह आपके प्रिविएस एर के क्वेश्चन पेपर हुए इसमें हो सकता है गाइड में जित्ते दिये थे उतने मैंने आपको करवा दिये यह बाकी एगर कोई में पर दिया हुका है थोड़ा साथ बड़ कोईश्चन देखे कोईशन अपका दो नंबर का है लेकिन अब्जस्टीम है बुक में पूछने कहते हैं रहा है कि य्शचन बताक है ibaratam Superintendent ृ तीन मेज और पाच कुरसी का मोम लहना 6 इतीन के साथ को लिख देते हैं table और पाँच कुरसी कुरसी को हम चेर लिख देते हैं तीन table तीन कुरसी और तीन मेज और पाँच कुरसी इनका मूल जो आपको दे रखा है वो दे रहा है एक हजार रुपय और दूसरा जो दिया हुआ है दूसरी condition दी हुई है कि 5 मेज मतलब 5 table और दो कुरसी, दो चेर इनका मुल्य जो दे रिखा है वो आपको 970 रुपे दे रिखा, मतलब दो equation आपको यहां से बना लेनी है suppose करिए हम कुरसी के लिए मेज के लिए x लिखते हैं suppose करिए मेज के लिए x लिख लेते हैं, तो 3x हो जाएगा plus चेर के लिए y लिख लेते हैं कुरसी के लिए 5y बराबर 1000, यही तो यहां पर दे रखा है कि 3 मेज और 5 कुरसी का मुल्य लिख लिख 1000 है, और दूसरी equation जो दे रखा है कि 5 मेज, 5 मेज मतलब x, 5x plus 2y चेर बराबर है आपका, यह बराबर है आपका 970 के तो देखे, ऐसी equation अद दीवी है अब इस equation को आप solve को लिजे आपका उत्तर ऐसे ही निकला आएगा इस equation में कुछ नहीं करना है अब यह equation आपको दे दी गई है तो देखे इसको solve करने के लिए हम क्या कर सकते हैं हम किसी एक को तो काटने पड़ेगा यहाँ पर सुदेखे अगर इस वाली equation को पहली वाली equation को हम कर दे तीन से पात से multiply अगर हम कर दे इसको एक सिकन्ड पहली वाली equation को हमको 5 से multiply करना पड़ेगा और दूसरी वाली equation को हमको 3 से multiply करना पड़ेगा देखिए हम x की values को जो है वो बराबर करना चाहरे है तो देखिए क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 15x इधर हो जाएगा आपका 15x प्लस माज से गुड़ा करने हैं तो यह आपका हो जाएगा 25y बराबर क्या हो जाएगा 5000 यह 5000 हो जाएगा तो इधर हम 3 से multiply करने हैं तो यह भी आपका 15x प्लस देखिए 3 से multiply करने हैं तो यह 6y हो जाएगा और इसको हम multiply करेंगे 970 को 3 से तो यह आपका आजाएगा 2910 ओके तो देखिए 15x 15x आपका कट जाएगा तो यहां से आपका यह आजाएगा 15 और यह minus minus हम करेंगे तीनों तरफ हमको minus लगाना पड़ेगा यहां पर minus करेंगे तभी आएगा तो 25 से 6 आजाएगा तो आपका हो जाएगा 25 से 6 जाएगा तो हो जाएगा 19y यह हो जाएगा 19 y बराबर हो जाएगा आपका 5000 में इसे 2910 घटाएंगे तो यह आपका आजाएगा 2910 10 9 यह हो जाएगा 2090 यह हो जाएगा 2090 यह मैंने solve किया हुआ है तो मैं direct आपको बताए दे रहा हूँ अब आप इसको जो solve करेंगे तो यहाँ से जब आप solve करेंगे तो y बराबर आपका हो जाएगा देखें इसको solve करेंगे solve करने पर आपकी values आएगी y बराबर तो y बराबर आपका हो जाएगा y बराबर हो जाएगा 110 आप solve उपर के देखेंगे y बराबर 110 हो जाएगा अब आप किसी भी equation में value रख दीजिए एक्स की जो y की value आई है वो किसी भी equation में रख दीजे तो आपका यहां से x बराबर भी आ जाएगा x बराबर हो जाएगा 150 यह दो values आपके आई y की आई 110 x की आई है आपकी 150 यही आपको यहां पूछ रहा है तो आपसे क्या कह रहा है तो एक कुरसी ऐक मूर्य का प्रतख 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 लğremos बताना है तो देखें यहां पर कुरसी के लिए हमने क्या माना था कुरसी के लिए हमने y माना था तो एक कुरसी का जो मूर्य हो जाएगा डो फो हम छियर का गर हम दिख ले Companies इसको हम चेयर कह रहे हैं तो चेयर का 110 हो जाएगा और जो आपके मेज है उसका value हो जाएगी 150 अब एक कुरसी एक चेर का पहुच रहा है तो देखी question objective में दिया हुआ था लेकिन बड़ा यह दो number का question है तो यह आपको इस तरह का भी question आ सकता time taking थोड़ा सा आपको question के पर हो सकता है ओके यह question आपके हुए अगले वीडियो में हम कुछ और question कराएंगे मात धिमादी का बहुलग इनसे related question आपको करवा देंगे वर्ग बेलन आयत इनसे related question करवा देंगे जिससे आपका concept जो है वो clear हो जाएगा तब तक के लिए धन्यवाद